बिग बॉस की घर से कौन अलिमिनेट हुआ है अभीजीद बिचुकले, रश्मी, देवोलीना ये तीनों जो हैं वो नॉमिनेटेड थे ऐसे में इन में से किसका अलिमिनेशन हुआ है जो खबरे आ रही है वो बेहर चौकाने वाली है वोटिंग ट्रेंड की बात करें तो वोटिंग ट्रेंड में अभीजीद बिचुकले को सबसे कम वोट मिले थे लेकिन इसके बाद अगर बात की जाए कि आखिर कौन अलिमिनेट हुआ है तो खबर आ रही है कि अभीजीद बिचुकले अलिमिनेट नहीं हुए जी हाँ अविजीद विचुकले का अलिमिनेशन नहीं हुआ रश्मी या देवलीना में से कोई एक सदस से बाहर हुआ है तो क्या देवलीना बेघर हुई है क्योंकि देवलीना को अगर मैं कहूं तो पैरों में भी काफी दर था उनको ऐसा लग रहा था कि वाकरी में मेडिकल हेल्फ फिलाल जो है मिलनी चाहिए ऐसे में क्या देवलीना का पत्ता घर से कड़िया है लेकिन अविजीद विचुकले जो लगातार इतने हफतों से जिस तरीके की भाशा का उप्योग कर रही है जो बाते कर रही है अकसर देखा गया है कि वो घर में सोते रहते हैं और इतना ही नहीं अब तो वोटिंग ट्रेंड में भी उन्हें सबसे कम वोट मिले इसके बावजूद क्या वो वाकरी में बजगे हैं क्योंकि यही खबरे आ रही है बिग बॉस के सेट से कि अभी जीद विचुकले जो हैं वो बेघर होने से बजगे हैं क्या राजीव अदातिया को यह पावर दी गई थे डिसाइड करने की कि कौन एलिमिनेट होगा क्योंकि राजीद भी बाहर आ चुके हैं तो यह देखना काफी दिल्चस्प होगा लेकिन जो खबरे आ रही है वो यही है कि अभी जीद भी चुकले अलिमिनेट नहीं हुए बलकि रश्मी और देवो लीना में से कोई एक जो है घर से बेघर हो गया है